नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr.Vaibhav Tiwari और आज हम बात करने वाले हैं एंटीबायोटिक के बारे में। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है क्योंकि जिस हिसाब से समय चल रहा है, लॉकडाउन की स्थिति है, बहुत सारे क्लिनिक बंद है, इवनली डेंटल क्लिनिक भी बंद है, नॉर्मल क्लिनिक भी बंद है और ऐसे स्थिति में जब आम पब्लिक को तबीयत खराब हो रही है तो वो कहाँ जाए। तो ऐसे स्थिति में कर क्या रहा है वो आदमी, जिसको नॉलेज है वो तो खुद खा लेता है दवाई लेके, या तो मेडिकल स्टोर में जाके मेडिकल वाला जो बोलता है वो दवाई खा लेता है। तो बहुत सारी बीमारियों के लिए अलग अलग दवाइयाँ आती है। आज इस वीडियो में मैं दवाई बहुत सारी बीमारी और क्या क्या दवाई आती है उनके बारे में बात नहीं करूंगा। आज स्पेशली मैं एंटीबायोटिक के बारे में बात करूंगा, जो दवाइयाँ एकदम कॉमनली है जो लोग खाते हैं, और एंटीबायोटिक के बारे में बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से बताने की कोशिश करूंगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो भी आपको मिलती रहे। तो गाइस देखिए, किसी को तबीयत खराब होगी, किसी को अभी दांत में दर्द होगा, किसी को सर दर्द है, किसी को बुखार है, किसी को नॉर्मल सर्दी बुखार है, ज़रूरी नहीं कोरोना वायरस ही हो, नॉर्मल तबीयत खराब है। और ऐसे स्थिति में सबसे पहले आदमी खाता है एंटीबायोटिक, या तो घर में पड़ी होगी या तो मेडिकल स्टोर में जाके मेडिकल वाले से ले लोगे और एक दो दिन खाओगे, अच्छा लगने लगेगा, फिर छोड़ दोगे। भैया यहाँ पे रुक जाओ, यहाँ पे मैं आप पहले समझ लो ये एंटीबायोटिक क्या करती है, कितना नुकसानदायक है, कितना फायदेमंद है, उसके बाद आप यूज करना अपने मर्जी से, ठीक है। देखो पहले आपको ये मैं बताता हूँ ये एंटीबायोटिक होती क्या है। एंटीबायोटिक बनाई गई है bacteria को खत्म करने के लिए, हार्मफुल bacteria को खत्म करने के लिए। जब हमारे को कोई भी तबीयत खराब होती है तो वो होती है हार्मफुल bacteria की वजह से। इवनली हमारे शरीर में भी बैक्टीरियाज होते हैं, लेकिन अच्छे बैक्टीरियाज होते हैं जो हमारे शरीर को बनने में, मजबूत बनाने में मदद करते हैं। लेकिन कुछ हार्मफुल bacteria होते हैं जो हमारे एनवायरनमेंट में हर जगह बैक्टीरियाज हैं, जो हमारे शरीर के जब अंदर आ जाते हैं वो हमारे शरीर के दुश्मन होते हैं और वो हमारे शरीर को नुकसान करते हैं, जिसके कारण होता क्या है, हमको सर्दी जुकाम, सर दर्द, बुखार ये सब आता है, सिम्टम्स आता है। और इसको खत्म करने के लिए बनाई गई है एंटीबायोटिक। तो एक एंटीबायोटिक का मैं नाम बता रहा हूं आपको, एक पेनिसिलिन होती है जो आपने सुनी होगी, स्कूल टाइम में पढ़ा होगा, ठीक है। अब इसके बारे में बाद में बात करेंगे, पहले ये समझते हैं ये एंटीबायोटिक करती है। तो एंटीबायोटिक दो तरीके का रोल करती है, या तो वो जब शरीर के अंदर जाएगी तो वो bacteria को रोक देगी, मतलब bacteria जो है उसका पावर को पूरा खत्म कर देगी, पावर को उसके निचोड़ देगी, अब उसको एकदम वो बना दी, यूजलेस बना दी है। bacteria है लेकिन ताकत नहीं है उसमें कि वो हमारे शरीर को कुछ भी नुकसान पहुंचा पाए, ठीक है। तो ऐसे चीज को बोलते हैं बैक्टीरियोस्टैटिक एंटीबायोटिक, ठीक है। दूसरे antibiotics होते हैं जो बैक्टीरियोसाइडल होते हैं, मतलब सुसाइड, सुसाइड सुना ना, मतलब वो जाके bacteria को खत्म कर देते हैं, अंदर घुस के फाड़ देते हैं और bacteria को मार डालते हैं, तो उनको बोलते हैं बैक्टीरियोसाइडल। उसका एक एग्जांपल मैं बता रहा हूँ, पेनिसिलिन। जो पेनिसिलिन दवाई अपने हैं वो bacteria को मार देती है। अब भैया यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि ये कैसे पता चलता है एंटीबायोटिक को कि भैया अंदर जाके वो bacteria को मारना पड़ता है, मारना है। तो देखिए ये बहुत अच्छी चीज़ है। जो हमारे बॉडी की सेल्स है उसकी जो वॉल्स है उसको हम बोलते हैं सेल मेम्ब्रेन, और जो bacteria के बाहर की जो सेल होता लेयर होती है उसको बोलते हैं सेल वॉल। तो ये जो एंटीबायोटिक है, स्पेशली जो मारने वाली एंटीबायोटिक है, ये सेल वॉल को पता कर लेती है और वही सेल वॉल को जाके फाड़ देती है, नुकसान पहुंचा देती है। इसलिए वो सेल मेम्ब्रेन को खराब नहीं कर पाती, क्योंकि उसको बनाया ही गया है सेल वॉल को फाड़ने के लिए। लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत हो जाती है, क्यों? क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारे शरीर में भी अच्छे bacteria हैं, और bacteria है मतलब उनकी वॉल जो बाहर की लेयर है वो भी सेल वॉल है, तो उसको भी नुकसान पहुंचाएगी। बिल्कुल एंटीबायोटिक जो हम खा रहे हैं, जो खराब bacteria को भी खराब मार रही है, वो हमारे अच्छे bacteria को भी मारती है, जिसके कारण हमको दवाइयों का साइड इफेक्ट भी देखने मिलता है बहुत सारी जगह पे। ठीक है, अब हम एक और बात जान लेते हैं। यहाँ पे बहुत लोग बहुत बड़ी गलती ये करते हैं कि तबीयत खराब हुई है, डॉक्टर ने दिया भैया पांच दिन का डोज, सात दिन का डोज, दस दिन का डोज दिया है, लेकिन बहुत लोग होशियार रहते हैं ना, वो दो दिन तीन दिन दवाई खाएंगे और उसके बाद बोलेंगे यार अब मेरे को दवाई खाने की जरूरत नहीं है, मैं तो बढ़िया हो गया हूँ, फिट हो गया हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है मेरे को। यहाँ पे आपने कर दी बहुत बड़ी गलती। अभी मैं बता रहा हूँ, जब आपने एंटीबायोटिक खाया बिल्कुल आपको अच्छा लगा, क्यों? क्योंकि bacteria वहां पे मरे या bacteria कमजोर हुए, लेकिन आपको दो तीन दिन में अच्छा लगने लगा। आप मान लीजिए एक लाख bacteria थे आपके शरीर में जो आपको तकलीफ दे रहे थे, आपने दवाई खाई दो तीन दिन, पचास हजार मर गए, चलो मैं तो बोलता हूं अस्सी हजार मर गए, ठीक है, अस्सी हजार मर गए, तो अस्सी हजार जब मर गए, सेना उनकी कम हो गई, तो आपको तो अच्छा फील हो रहा होगा ना, बिल्कुल अच्छा होगा। लेकिन जो बीस हजार हैं वो अब क्या करेंगे, आपने दवाई रोक दी क्योंकि आपको अच्छा लगा, लेकिन वही बीस हजार वापस से बनना शुरू हो जाएंगे और रेप्लिकेट होंगे। bacteria रेप्लिकेट होते हैं, एक से दो बनते हैं, दो से चार बनते हैं, चार से आठ बनते हैं, और इवन कई ऐसे bacteria जो जिससे बीस मिनट में डबल हो जाते हैं, जैसे ई कोलाई, ये ऐसा bacteria जो सिर्फ बीस मिनट में डबल हो जाता है। तो कैलकुलेशन आप करते रहना कि एक घंटे में कितने हो जाएंगे और दस घंटे में कितने हो जाएंगे, एक दिन में कितने हो जाएंगे, लाखों की संख्या में हो जाएंगे जो आपको नुकसान करेंगे। तो वो बात अलग हो गई। तो bacteria इतने जल्दी रेप्लिकेट करते हैं, लेकिन रेप्लिकेट से भी इंपॉर्टेंट ये है, जब आपने दवाई रोक दी तो जो bacteria बच गए ना, उनको पता चल गया भैया ये दवाई मेरे भाइयों को मारी है, तो अब इससे बचने के लिए मेरे को कुछ करना पड़ेगा। आप यहां पे मैं समझ जाइए, ये अंदर की जो दुनिया है ना, एक अलग ही दुनिया है, bacteria वायरस एक अलग ही दुनिया है। वो भी सोचते हैं, वो भी हमारे जैसे प्लानिंग करते हैं। जैसे आपको कोई नुकसान हुआ, तूफान आया तो तूफान आया तो आपका घर उड़ उजड़ गया, सब उजड़ गया, लेकिन अगली बार तूफान आएगा या कुछ ऐसा चीज़ होगा, बारिश होगी, तो आप अपने आप को तैयार रखते हैं ना कि भैया मैं अच्छा मजबूत लेंटर डलवाऊं या प्रोटेक्शन रखूं। जैसे आप तैयार रखते हैं ना, वैसे ही bacteria के साथ भी ऐसे ही हुआ है। आपने एंटीबायोटिक डाल के उनको सुनामी में बहा दिया, अस्सी हज़ार लोगों को आपने मार दिया, लेकिन जो बीस हज़ार बन गए ना, वो अपने आप को ऐसा म्यूटेंट कर लेंगे, अपने आप को ऐसा मजबूत बना लेंगे कि अगली बार आप एंटीबायोटिक खाओ, आप हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। और यही चीज़ होती है जब आप लोग आधा अधूरी दवाई खाते हैं, पूरा कोर्स नहीं करते हैं, और कुछ ऐसे स्थिति में bacteria छुपे रहते हैं जो बच जाते हैं, वो अपने आप को म्यूटेंट कर लेते हैं, अंदर से चेंज कर लेते हैं, जिसके बाद आप दवाई खाते हैं तो असर नहीं होती है। तो गाइज मैं यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से बताऊं। यहाँ पे अगर मैं साइंटिफिक तरीके से बताना शुरू करूँगा तो आपको पल्ले कुछ नहीं पड़ेगा। साइंटिफिक तरीके से जानना है तो बुक जाके पढ़ो, जिसमें आम आदमी को बिल्कुल पल्ले नहीं पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे वही चीज़ पढ़ के आपको बहुत अच्छे तरीके से बताने की कोशिश कर रहा हूँ, जिससे आपको बहुत अच्छे से समझ आए और इंटरेस्टिंग भी हो टॉपिक। तो यहाँ तक आपने समझा। तो कभी भी ये होशियारी मत करिए कि पाँच दिन का कोर्स दिया गया है या दस दिन का कोर्स दिया गया है और आपने तीन दिन खा के अपनी होशियारी दिखाई, अब तो मेरे को दवाई की जरूरत नहीं पड़ती, स्ट्रांग है मेरा शरीर। आपको पता नहीं चलेगा, वापस से आप तबीयत जब खराब होगी और वापस से जब आप वो दवाई खाएंगे तो असर नहीं करेगी। तो कुल मिला के अल्टीमेटली यहाँ पे कंक्लूजन क्या निकलता है और क्या बात इंपॉर्टेंट है वो जान लेते हैं। तो पहली बात कि आप दवाई अपनी मर्जी से मत लीजिए, कभी भी बिना डॉक्टर की सलाह के दवाइयाँ मत लीजिए। एंटीबायोटिक तो बिल्कुल मत लो, ठीक है। छोटी सी तबीयत खराब, थोड़ा सा थोड़ा सा तबीयत खराब हो गया और आप एंटीबायोटिक लेना शुरू कर दिए, ऐसा मत करो, रुको, डॉक्टर की सलाह लो, दो तीन दिन के बाद जरूर दवाई लो, लेकिन डॉक्टर की सलाह से लो। और एक बार दवाई लेना शुरू करते हैं तो पूरा उसका कोर्स करिए, मतलब पूरे एक लाख bacteria को खत्म करना है आपको, और उसके लिए पूरा पाँच दिन का सात दिन का जो भी डॉक्टर कोर्स देते हैं उन दवाइयों के हिसाब से उसका कोर्स रहता है, अलग अलग एंटीबायोटिक के हिसाब से उसका कोर्स होता है, वो आपके डॉक्टर आपको बताएंगे, वो पूरा कंप्लीट करो, चाहे आपको दो दिन में ही बहुत अच्छा लगने लगे, समझ गए? क्योंकि अगर आप दवाइयाँ छोड़ देंगे तो मैंने बताया ना क्या होगा, bacteria बना लेंगे अपना शील्ड और अगली बार असर नहीं होने देंगे दवाई को, ठीक है। सो गाइज आज का टॉपिक यही खत्म करते हैं। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करके इंकरेज जरूर करिएगा, वीडियो को शेयर करिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ, और अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाली हर इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे। Thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।